Here I am with the topic APICULTURE. APICULTURE एक तरह की टेक्निक होती है जिसमें हम हनी बी की कीपिंग करते हैं, ठीक है, और हनी और बी वैक्स के प्रोडक्शन के लिए APICULTURE परफॉर्म किया जाता है। जैसे SERICULTURE था, उसमें सिल्क वॉर्म से सिल्क का प्रोडक्शन कराया जाता था। फिर हमने फिश कल्चर पढ़ा, ठीक है। तो इन सभी कल्चर्स में हम कुछ स्पेशल तरह की स्पीशीज़ को चूज़ करते हैं। जैसे SERICULTURE में हमने बॉम्बेक्स मोरी पर एक वीडियो बनाई है, आप वो देख लीजिए, उसमें वो स्पीशीज़ यूज़ होती है। अभी APICULTURE के बारे में इस वीडियो में देखिए, फिर मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी, उसमें मैं यूज बताऊंगी कि APICULTURE में कौन सी स्पेशल स्पीशीज़ यूज़ होती हैं, उसके बारे में भी क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। फिश कल्चर काफ़ी लेंदी टॉपिक हो गया, आप सारे पार्ट्स को कवर कर लें क्योंकि फिश कल्चर से मैक्सिमम क्वेश्चन बनने के चांस रहते हैं क्योंकि काफ़ी बड़ा टॉपिक है। APICULTURE देखते हैं, is a technique of bee keeping by rearing practice for obtaining honey and bee wax. ये मैंने बताया कि APICULTURE क्यों परफॉर्म किया जाता है। फिर देखते हैं, before man learn to manufacture sugar he use to sweeten his eatables with honey only. जब शुगर का मैन्युफैक्चर करना नहीं पता था तो प्री हिस्टोरिक डेज से ही हम अपने जो ईटेबल्स हैं उसे मीठा कैसे करते थे, हनी की मदद से करते थे। तो ये बताने का यहाँ ये मकसद था कि जो हनी है वो हमें प्री हिस्टोरिक डेज से हम लोगों से एसोसिएटेड है, इसकी इकोनॉमिक वैल्यू बहुत ज़्यादा है, इसीलिए APICULTURE परफॉर्म किया जाता है। Honey was and still an important element for human diet. Human diet में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मेडिसिनल प्रॉपर्टी भी इसकी बहुत ज़्यादा है। Bees are economically important social insect. Honey bee को सोशल इंसेक्ट क्यों कहा जाता है? क्योंकि जो इंसेक्ट ग्रुप में रह के काम करते हैं उन्हें हम सोशल इंसेक्ट कहते हैं, ठीक है। तो ये जो हनी बी होती है इनकी पूरी एक कॉलोनी होती है, ठीक है, एक क्वीन होती है, कुछ वर्कर्स होते हैं, ये मैं आगे अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी, ठीक है। तो इनकी पूरी कॉलोनी होती है, ये साथ में रह के काम करती हैं, इसीलिए इन्हें सोशल इंसेक्ट कहा जाता है। They not only provide us with honey and bee wax, they also responsible for pollination of flowers for commercially important plants. ये सिर्फ हनी और बी वैक्स ही नहीं प्रोवाइड करती, एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं पॉलिनेशन में। पॉलिनेशन में क्या होता है, जो बहुत ही ज़्यादा कमर्शियल प्लांट होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट प्लांट्स होते हैं, वहाँ पे जो उनके फ्लावर्स होते हैं तो पॉलन्स को स्टिग्मा तक पहुँचाना रहता है, ठीक है। तो एक प्लांट से जब उसके फ्लावर पे बैठ के हनी भी वो सक करती है, क्योंकि हनी कहाँ से बनता है, जो फ्लावर्स का नेक्टर होता है वो सक कर लेती है, फिर अपने उसमें ले जाती है कोम्ब में, फिर वहाँ पे वो हनी बनाती है ना। तो फ्लावर्स के नेक्टर को जब वो सक करती है तो उसकी बॉडी पे पॉलन्स चिपक जाते हैं, फिर जब वो किसी और फ्लावर पे जाती है नेक्टर को सक करने तो वहाँ पे वो पॉलन्स गिर जाते हैं। इसी तरह वो पॉलिनेशन में भी बहुत मदद करती है। आगे देखते हैं, selection of site for quality honey and protection of bees comb from pest disease are part of APICULTURE. Honey bee को अच्छे से उसकी ग्रोथ कराना, अच्छी क्वालिटी का हनी मिलना और हनी बी के प्रोटेक्शन करना बीज से, उनके कॉम को उनके पेस्ट से और डिजीज़ेस का, ये सभी पार्ट है APICULTURE का। फिर नेक्स्ट है method of bee keeping in India. कितने तरह के मेथड होते हैं हनी बी की कीपिंग। पहला है इंडिजिनस मेथड।
इंडिजिनस मेथड में दो पार्ट हैं, इमूवेबल स्ट्रक्चर्स आते हैं और मूवेबल स्ट्रक्चर्स आते हैं। It is practised in villages from time immemorial. बहुत प्री हिस्टोरिक टाइम से ये विलेजेस में प्रैक्टिस किया जाता है, अगर आपने देखा भी हो, ध्यान दिया हो। Small structures are made in protected places. कोई प्रोटेक्टेड जगह पे जब घर बन रहा होता है उसी समय पे एक ब्लॉक टाइप का परमानेंट चैम्बर बना दिया जाता है आउटर वॉल में, घर की बाहरी दीवार में, जहाँ पे जो हनी बीज़ हैं वो अपना कोम बना सकती हैं। Some time mud chambers are also constructed, mud के चैम्बर्स भी बनते थे, ठीक है। अब मूवेबल स्ट्रक्चर्स देखेंगे, B part. Bee chambers are made up of hollow bags, empty wooden boxes, earthen pots which can be move from one place to another place. यहाँ पे मूवेबल स्ट्रक्चर्स में हम हॉलो बैग्स लेते थे या फिर कोई वुडन बॉक्स होता था या फिर मिट्टी का पॉट होता था, इस तरह के कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स थे जिसमें वो अपना कॉम डेवलप कर सकती थी, तो एक जगह से दूसरी जगह इनको ले भी जाया जा सकता था। Put in a suitable location for the bees, और एक अच्छी लोकेशन में रख दिया जाता था जिससे बीज अपना कोम बना सके और शहद बना सके, ठीक। These method are not much satisfactory as the comb is lost in the process of extraction of honey. ये जितने भी हमने पढ़े इमूवेबल और मूवेबल, ये इतने अच्छे सेटिस्फैक्ट्री नहीं थे, क्योंकि जब हम लोग हनी का एक्सट्रैक्शन करने लगते तो उनका कोम्ब डिस्ट्रॉय हो जाता, कोम्ब जो उनका छत्ता होता है ना वो पूरी तरह से ख़राब हो जाता जब हम हनी निकालने लगते, तो ये उतना अच्छा बेनिफिशियल नहीं हो रहा था। क्वालिटी ऑफ हनी इन्फीरियर, जो क्वालिटी थी हनी की वो भी बहुत अच्छी नहीं थी। Not so good due to presence of dust tissues, bees, larva, pollen grains etcetera in it. क्योंकि जब हम उसको हनी को ले रहे हैं, क्योंकि हनी भी बाहर से बहुत ज़्यादा डस्ट, पॉलन ग्रेन्स जो उसकी बॉडी पे चिपक जाते हैं, मैंने भी बताया था ना, वो सब ले आती है, बहुत सारे लार्वा डेड हो जाते हैं, तो सब उसी में मिक्स होता है, इसीलिए हनी की क्वालिटी अच्छी भी नहीं होती थी। अब आगे देखते हैं कुछ मॉडर्न मेथड्स आए। मॉडर्न मेथड सेकेंड पार्ट है, इसमें देखते हैं टिपिकल मूवेबल हाइव्स। कुछ हाइव्स होती हैं जो मूवेबल होती हैं। An artificial movable hive is constructed by wooden box. Wooden box की मदद से एक ऐसी हाइव उनके लिए प्रिपेयर करी जाती थी एक आर्टिफिशियल टाइप में। Size and number of frame are variable from hive to hive according to the need. हम अपनी नीड के हिसाब से जितनी हमारी हनी बी हो उनके हिसाब से वो फ्रेम सेट करते थे, ठीक है। तो अलग-अलग स्पीशी कॉलोनी के हिसाब से ये अलग-अलग साइज़ का होता था। फिर सेकेंड है queen excluder. In this method queen is excluded from the colony and provided special food called royal jelly. मैंने बताया ना कि हनी बी की पूरी एक कॉलोनी होती है, मतलब पूरी एक टीम होती है, तो उस टीम में एक हनी बी ऐसी होगी जो साइज़ में बड़ी होती है बाकी कंपैरिजन में, तो जो साइज़ में बड़ी होगी वो क्वीन बनती है, ठीक है। क्योंकि हम कैसे डिसाइड करेंगे कि इतनी हनी बी में क्वीन कौन सी है, तो जो साइज़ में बड़ी होगी वो क्वीन होती है, तो उसको थोड़ा स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जाता है, उसको एक स्पेशल चैम्बर दिया जाता है, उसको हम royal chamber sorry brood chamber कहते हैं, और स्पेशल टाइप का फूड दिया जाता है जिसे हम रॉयल जेली कहते हैं, ठीक है। तो उसको अलग रखा जाता है।
और उसमें उसके चैम्बर में सिर्फ वर्कर्स जो है वो परमिटेड होते हैं। थर्ड है हनी एक्सट्रैक्टर। हनी निकालने के लिए हनी एक्सट्रैक्टर आता है एक tool. It is used for the extraction of honey from the comb. Comb से हनी निकालने के लिए ये टूल यूज़ होता है। Functions on the principle of centrifugal force, और सेंट्रीफ्यूगल प्रिंसिपल पे ये काम करता है। When comb are centrifuge by this device the pure honey is thrown out without damaging the comb. और इस टूल की मदद से जब हनी प्रिपेयर हो जाता है तो इसमें हनी, प्योर हनी, अ, बाहर निकल जाता है और कोम भी डिस्ट्रॉय नहीं होता है। ठीक, तो ये था कोम फाउंडेशन। फोर्थ है, इसमें artificial comb is prepared by the sheet of bee wax. Bee wax की एक शीट बनाई जाती है जिससे कोम प्रिपेयर किया जाता है, लेकिन वो आर्टिफिशियल कोम होता है, उसमें हनी भी नहीं वो कोम बना रही है, ये हम बना रहे हैं, मैन मेड होता है। तो यहाँ पे बी वैक्स की मदद से एक शीट बनाई जाती है। Different cells of combs are made in advance. Different cells यानी आपने अगर म-, मक्खी के छत्ते को देखा तो बहुत छोटे-छोटे कंपार्टमेंट सेल्स बने होते हैं, तो वो डिफरेंट सेल्स हम कोम के बना देते हैं एडवांस में पहले से ही। तो हनी भी सिर्फ उसमें हनी रखती है, बनाती है, बाकी उसको कुछ एक्स्ट्रा वर्क नहीं करना पड़ता। Sheet is cut to the size of frame and fitted inside it. और जो शीट होती है बी वैक्स की वो बिल्कुल उसी हाइव के साइज़ की कट कर ली जाती है, फिर फिट कर दी जाती है उसमें। ठीक, फिर देखते हैं अनकैपिंग नाइफ, ये कौन सा टूल होता है। When all the comb are filled with honey they are sealed by capping with the wax. जब जितने भी कोम के पार्ट्स होते हैं ना, सेल्स होते हैं, जब वो पूरे हनी से भर जाते हैं तो हम उसको सील कर देते हैं वैक्स से, ठीक है, कि अब अंदर कोई भी हनी भी ना अंदर जा पाए। So before such cap combs are placed in honey extractor, मतलब हनी एक्सट्रैक्टर में कोम को रखने से पहले कोम को सील कर दिया जाता है। The wax sealing has been remove with the help of uncapping knife heated by steam before use. और ये अनकैपिंग नाइफ का क्या यूज़ होता है, जब वो सील हटानी होती है ना, तो उस सील को हटाने के लिए अनकैपिंग नाइफ यूज़ होता है। स्टीम करके, हीट करके उसे हम यूज़ कर सकते हैं। फिर टूल्स फॉर बी कीपिंग, अब कुछ स्पेशल टूल्स हैं बी कीपिंग में जो यूज़ किए जाते हैं, देखते हैं वो कौन से हैं। पहला है बी ग्लव्स। ग्लव्स यूज़ होते हैं, they are leather gloves, leather के बने हुए ग्लव्स होते हैं, ठीक है। Used by the bee keepers, used by the bee keepers to protect their hand from sting of bees. Bees का जो डंक है वो स्टिंग उन्हें ना लगे, इस वजह से वो बी ग्लव्स पहनते हैं सारा हैंडलिंग करते समय, कोम को बनाते समय या हनी को एक्सट्रैक्ट करते समय, ठीक। तो उसके बाद सेकंड देखते हैं bee veil. A bee veil is a covering to protect the keeper's face. जैसे वो ब्लैक स्मिथ होते थे ना, फेस को कवर करने के लिए पहनते थे ना आयरन का, वैसे ही यहाँ पे जो बी कीपर होता है वो भी एक टाइप का कवरिंग पहनता है अपने फेस और नेक और हेड रीजन को बचाने के लिए बी के स्टिंग से, ठीक है, क्योंकि ये वर्क इतना ज़्यादा इजी नहीं होता है। It is made up of fine net, usually through bees can not pass. ये बहुत पतले पतले नेट का बना होता है, छोटे छोटे, जिससे हनी बी पास नहीं कर पाती, ठीक। तो जो बी कीपर का फेस और हेड सब होता है वो, अ, सही सही रहता है।
थर्ड है smoker. A smoker must be used while capturing bees in a hive. ठीक है, एक स्मोकर आता है जिसमें जब हनी बी को कैप्चर करना रहता है, हाइव से हटाना रहता है, जब क्योंकि जब सब सेल्स भर गए हनी निकालना है तो जो भी हनी बी अंदर होंगी उसको हटाना पड़ेगा ना, तो स्मोकर यूज़ होता है। Smoke from paper wood coconut cover make the bees inactive. फिर हम वुड का यूज़ करते हैं या कोकोनट का जो बाहर वाला छिलका होता है वो यूज़ करते हैं, उसको जला के स्मोक प्रोड्यूस करते हैं जिससे बीज होती है वो इनएक्टिव हो जाती हैं। This is a fire box, a smoker in which smoke producing materials and fire are put. मतलब ये पूरा स्मोकर एक टाइप का इंस्ट्रूमेंट होता है जिसमें वो जो मटीरियल्स होते हैं वो पुट किए जाते हैं, फिर वहाँ से स्मोक निकलता है। Bellow system is fitted in the blow the smoke. ठीक है, फिर देखते हैं fourth hive tool. It is a long narrow and flat piece of steel which is slightly bend head to scrape away dirty material deposited by bees. Hive tool एक तरह का होता है जो लंबा पतला सा होता है, नैरो फ्लैट स्टील का बना हुआ होता है और आगे से थोड़ा बेंड होता है हेड के टाइप पे, जिससे कि हम जितना भी डर्ट मटीरियल अंदर होता है जो बीज इकट्ठा करती है, कुछ डेड लार्वा होते हैं या कुछ डर्टी मटीरियल्स होते हैं, उनको हम स्क्रैप आउट बाहर कर सकते हैं, तो ये यूज़ होता है। अब प्रिकॉशंस देखेंगे APICULTURE में क्या प्रिकॉशंस करने चाहिए। For proper management of bee keeping following precaution should be taken. पहला है जो boxes must be kept under shade at cool places. जो भी हम वुडन बॉक्सेस आर्टिफिशियल बना रहे हैं वो थोड़े शेडेड प्लेसेस में रखने चाहिए, डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखने चाहिए। सेकंड है fresh water reservoir should be near the hive. कोई भी फ्रेश वाटर यानी लेक या पॉन्ड या रिवर आसपास होनी चाहिए जहाँ भी अपना हाइव हम बना रहे हैं। थर्ड है good flora for collection of pollen and nectar should be present. और जब ये हनी बी है ये नेक्टर लेती है ना फ्लावर से तब तो हनी बनता है, तो अगल बगल अच्छा खासा फ्लोरा होना चाहिए, फूल पौधे अच्छे खासे होने चाहिए, तभी तो वो नेक्टर लेके हनी बनाएँगी, उन्हें बहुत दूर नहीं जाना पड़े, तो इसका ध्यान रखना चाहिए। Tools must be use to avoid risk of bee sting. और जितने भी टूल्स मैंने बताए उनका सही तरीके से यूज़ करना चाहिए जिससे हनी बी के स्टिंग से हम बचे रहें। ठीक, तो ये कुछ प्रिकॉशंस थे। और ऊपर जो आपने ये टॉपिक देखा ना ये फाइव वाला, ये मैंने क्योंकि मैं अपने नोट्स में एक्स्ट्रा मटीरियल ऐड करा करती थी तो थोड़ा मैं अलग अलग ऑथर्स की बुक से लिखती थी, थोड़ा कहीं नेट से अगर यूज़फुल लगा तो वो लिख लेती थी, तो वही मैंने ये ऊपर लिख दिया बी ब्रश के बारे में कि बी ब्रश भी एक टूल आता था। It is a large brush often employed to brush off bees from honey comb at the time of honey extraction. ठीक है, हनी ब्रश क्या होता था, बीज को हटाने के लिए हनी कॉम से जब हनी का एक्सट्रैक्शन करना होता था तो इसका यूज़ होता था। तो ये कुछ टूल्स है। APICULTURE के बारे में अगर पूछा जाएगा तो आप इतना ही बताएँगे, और इसके आगे मैं वीडियो बनाऊँगी वो हनी बी कौन सी यूज़ होती है उसके ऊपर और उसकी लाइफ साइकिल भी बताऊँगी। ठीक है, थैंक यू.